नाथ प्यारे की जय, सदगुरु महाराज की जय। मंच पर विराजमान सभी विद्वतगण और मेरे समस्त सुंदर साथ, आपके चरणों में मेरा दिल से कोटान कोट प्रणाम। प्रणाम जी। Ishk hai Hamari Nishani, बिना इश्क दुल्हा मेरानी, इश्क बिना मैं भई बिरानी, बिना इश्क ना सकी पहचानी, बिना इश्क ना सकी पहचानी, Ishk hai Hamari Nishani. यह चौपाई तारतम-वाणी के परिक्रमा किताब, जिसे इलाही दुल्हन कहा गया है, उसके पहले प्रकरण की है, जो पूरा इश्क का प्रकरण है। इस चौपाई में श्री इंद्रावती जी के धाम हृदय में विराजमान होकर अक्षरातीत हमें याद दिलाते हुए कह रहे कि Ishk hai Hamari Nishani. ये इश्क, ये प्रेम, ये क्या है? कौन से इश्क की बात हमें याद दिला रहे? अगर हम इस संसार के प्रेम की भरी भाषा को जहाँ तक समझते तो वो तो स्वार्थ से भरा हुआ है ना, लेकिन ये तो वो अखंड इश्क है, वो हमारा प्रेम है जो हमें याद दिला रहा है। और इस अखंड प्रेम की परिभाषा को हम समझे तो भी कैसे समझे? सागर का जल अगर शांत होगा तो उसको सागर कैसे कहेंगे, जब तक उसमें लहरें ना उठे। फिर जिस तरह सागर के जल में लहरें उठती है, उसी तरह अक्षरातीत का हृदय जो इश्क और आनंद का सागर है, जिसे गंजानगंज कहा गया है, उस दिल रूपी सागर में से जो लहरें उठती है उसका रूप है श्यामा जी, सखिया, पूरा परम धाम, अष्ट प्रहर की होने वाली वो सारी लीलाएं। हम ही तो वो इश्क है, वो आनंद है, धनी के दिल से बहता हुआ वो रस है। याके प्रेम से जिया सिंगार, वाके पार न पाइए पार, प्रेम अरस पर श्यामा श्याम, सैया वतन धनी धाम।
पूरे परम धाम में हमारे अक्षरातीत का दिल ही तो है जो हर आकार में हमें दृष्टि गोचर हो रहा है। अगर शक्कर चीनी को हम चम्मच में रखे, छोटी कटोरी में भरे या कोई बड़े बर्तन में भरेंगे, इन सारी चीज़ों में से अगर उस शक्कर, उस चीनी को हम चखते हैं तो हमें वो मीठी चीनी ही तो मिलेगी। ठीक इसी तरह से हमारे आत्मा के प्रियतम का हृदय, जिसमें से इश्क और आनंद का रस बहता है, जिसकी वजह से उस रस जो नूर की तरह झलक रहा है, तो धनी का दिल ही तो है। चाहे फिर हम परम धाम में कहीं पे भी जाए, वो माणिक पहाड़ी क्यों ना हो, हमारी वो जमुना जी का जल जब वहाँ हम झीलना करने जाते तो हमारे धनी का प्यार ही तो है जो वो जमुना जी का जल बन जाता है और हमारे साथ उमड़ उमड़ कर क्रीड़ाएं करता है। इसी तरह पूरे परम धाम में हम कहीं पे भी जाए, जो कुछ भी लीलाएं करे, जो कुछ भी क्रियाएं करे, वहाँ हमारी कहनी करनी रहनी, उन सारी लीलाओं में धनी का ही तो दिल है जो हमें दिखाई दे रहा। दूसरा इत कोई है नहीं, एक नूर जमाल, ये सब में हक नूर है, यहाँ कोल फैले आल। सिर्फ और सिर्फ धनी का ही दिल है जो हमें हर जगह हर रूप में दिखाई देता है और इसीलिए हमारी परम धाम में वो एक दिल ही है। क्योंकि अगर एक प्रेमी है और एक प्रियतमा है, दोनों के बीच में प्रेम है, लेकिन अगर वो दोनों वो दोनों का दिल ही एक नहीं हो पाया, दूसरों ने एक दोनों ने दिल ही नहीं दिया, तो वो प्रेम थोड़ी ना है, इसमें भी मैं स्वार्थ आ गया ना। ठीक इसी तरह से परम धाम में तो सिर्फ और सिर्फ धनी का ही दिल है जो हर रूप में हर सखिया में हमें दृष्टिगोचर हो रहा है और इसीलिए परम धाम में हमारी एक दिल ही है। क्योंकि अगर यहाँ के प्रेमी और प्रियतम की तरह देखते हैं, दिल ही नहीं दिया तो एक विभाजक रेखा हो गई और ये हकीकत भी है। किंतु परम धाम में हम सब ने भी, हम सबको भी उस प्रेम के स्वाद का पता नहीं था, उस मार्फत के स्वरूप का पता नहीं था और इसीलिए हम सब ने भी वो प्रेम रूपी इश्क रब्द किया और इस संसार में हमारी आत्माएं आई। किंतु आत्मा का भी दिल तो परात्म का ही प्रतिबिंब है ना, और परात्म का दिल मतलब कि हमारे प्रियतम का दिल। जब एक ही दिल है, एक ही दिल के रूप में हम बारह हजार ब्रह्म सृष्टि इधर आई है, तो आज हमारी वो एक दिली क्यों नहीं हो पा रही? आज हमारे अंदर वो प्रेम क्यों नहीं आ रहा?
जो प्रेम परम धाम में है वही एक दिली लेकर वही सुरता रूपी आत्माएं जब इस संसार में आई तो यहाँ पर भी तो एक सखी के अंदर दूसरी सखी के लिए वही स्नेह भाव, वही निस्वार्थ प्रेम होना चाहिए ना। किंतु आज हम वो प्रेम ला ही नहीं पा रहे। मैं ले लेते हैं, अहंकार ले लेते हैं, लेकिन वो प्रेम, वो रहनी जो परम धाम में है वो हम यहाँ नहीं ला पा रहे। रही बात निशानी की, तो धनी तो कह रहे कि हम ब्रह्म सृष्टियों की तो पहचान ही, हमारी तो निशानी ही प्रेम है। अगर इस संसार की नज़र से देखें तो जैसे निशानी, एक निशानी, अगर एक सैनिक जब देश की रक्षा करने के लिए जाता है तो वो अपनी पत्नी को प्रेम रूपी कुछ निशानी देकर जाता है। फिर वो कोई भी चीज़ क्यों ना हो, चाहे छोटा सा रुमाल, और उसकी पत्नी उनकी वो निशानी को अपने पास रखती है और उनकी याद में, उनकी प्रेम में खोई रहती है। क्योंकि जब तक दोनों का मिलन ना हो तब तक वही निशानी उनकी पत्नी के लिए सब कुछ होती है। इसी तरह जब हम सब सखिया इस नश्वर संसार में आई, हमारी ये सुरता रूपी आत्मा जब इस नश्वर, इस असत्य के खेल में आई, तो हम उस परम सत्य को, हमारे उस एक दिली को, हमारे उस परम धाम को, वो इश्क, वो आनंद को सबको भूल गए। हमारी वो एक दिली को भूल गए। जबकि जब आ रहे थे तो कौन सी बाजी लगा कर आए थे? वतन से आया सैया सबे बांध के होड़, प्रेम रूपी इश्क की बाजी लगा कर आए थे। किंतु आज हम सबकी इस अवस्था को तो देखो, आज हमारे अंदर वही प्रेम, वही इश्क नहीं है और नहीं ना ही वो रहनी ला पाए। अब इस तीसरी लीला में धनी के रे निशानी, ये तो नश्वर संसार की निशानी हमने सुनी, किंतु हमारी ब्रह्म सृष्टियों की वो अखंड निशानी कौन सी है? क्योंकि हमारा प्रेम तो इन सबसे परे है, तो हमारी वो ब्रह्म आत्माओं की वो निशानी है ये Tartam-Vani जो धनी ने आकर हमें दी, जिससे हमारी पहचान हुई, हमारे प्रेम की, हमारे इश्क की पहचान हुई। ये वही Tartam-Vani है जो हमें पहली लीला में भी पता नहीं था, दूसरी लीला में भी हमें पता नहीं था। वो इस आज जागने की तीसरी लीला में धनी ने अपने इस दिल के सागर को खोल के रख दिया। किसके लिए? सिर्फ और सिर्फ हमारे लिए। ये ब्रह्मवाणी का प्रकाश आज हमें कह रहा है, संकेत कर रहा है कि हे आत्मा, तू तेरे धाम हृदय में बैठे हुए अपने प्रियतम को निहार, जो वाणी तुझे पल पल ज्ञान दे रही है, पल पल तुझे प्रेम दे रही है, पल पल तुझे उस आनंद के सागर में डुबो रही है। वरना हमारी ये तो वाणी ऐसी है ना जो हम शब्दों में बयान नहीं कर सकते, शब्दों से भी परे, शब्दातीत और त्रिगुणातीत है। प्रेम तो शब्दातीत तो कह्या, जो हुआ ब्रह्म के घर, सो तो निराकार के पार के पार, इत दुनी पावे क्यों कर। ऐसा खजाना हमारे धनी ने इस नश्वर संसार में आकर खोल के रख दिया। और खोल के भी रखा तो क्यों रखा? तो पहले तो वो जीव जो इस असत्य की दुनिया में, इस माया में रहते हुए भी उस परम सत्य की खोज में लगे हुए थे, तड़प रहे थे, उस प्रेम को जानने के लिए उस सत्य को ढूंढ रहे थे। जो ऋषि मुनि ना जाने कितने साले सालों से तपस्याएं कर रहे थे और प्रेम रूपी राह भी अपनाई, और प्रेम जि, जिन्होंने जहां तक जो मिला उनकी परिभाषा भी लिख दी। कबीर जी ने तो यहाँ तक कह दिया कि सबे रसायन हम किया, प्रेम समान ना कोय, रंचक तन में संचरे, सब तन कंचन होए। समस्त दवा और साधनों का कबीर जी ने उपयोग किया, किंतु प्रेम रूपी दवा के बराबर कुछ नहीं है। और ये प्रेम रूपी दवा के साधन का अगर हम अल्प मात्रा में भी उपयोग कर लेना, तो ये प्रेम हमारे धाम हृदय में इस तरह रस की तरह बहता है कि हमारे नश्वर शरीर भी स्वर्ण के समान उपयोगी हो जाता है। ऐसा प्रेम, ऐसी राह अपनाई इन संसार के जीवों ने। और इसीलिए बहुत सारे लोगों ने, जैसे मीराबाई, सूरदास, सूफी फकीरों, बहुत सारे जीवों ने उसकी परिभाषा भी दी, किंतु इन सब लोगों के पास हमारे इस अखंड ज्ञान का खजाना नहीं था। उस सत और चित आनंद के स्वरूप का उन्हें पता नहीं था। और इसीलिए धाम धनी ने हमें हमें इस प्रेम की लीलाओं को जाहिर करने के लिए हम सखियों को माध्यम बनाया और इस नश्वर संसार में, इस असत्य में उस परम सत्य को जाहिर करने भेजा है, वो प्रेम सिखाने भेजा है। प्रेम नाम दुनिया में ब्रह्म सृष्टि लाई।
हमें माध्यम बनाकर धनी ने इतनी बड़ी शोभा दे दी। और जो इश्क और आनंद का स्वाद हमें वहाँ पता नहीं था ना, वो आनंद में डूबने के लिए इतनी बड़ी निशानी, इतनी बड़ी पहचान इस तारतम-वाणी के रूप में भी हमें आकर दे दी। अगर हम सोचे ना तो इस नश्वर संसार के जीव जो जिसे इस अखंड ज्ञान का पता नहीं था, फिर भी फिर भी वो डूबे और इनका प्रेम तो सिर्फ हद और बेहद की अनुभूति के धरातल तक ही रहा। किंतु जिस प्रेम की राह अपना राह अपनाकर इस नश्वर संसार के जीव डूबे ना, आज हम सब तो सुंदर साथ कहते हुए भी, ब्रह्म सृष्टि कहते हुए, अखंड धाम की दुल्हन कहते हुए भी वो प्रेम नहीं ला पाए। ना जाने आज साढ़े तीन सौ साल वर्ष ऊपर हो गए, किंतु हमारी यह आत्मा जागृत नहीं हो पाई, वो प्रेम वो रहनी नहीं ला पाए हम, वो समर्पण, वो श्रद्धा, वो ईमान नहीं ला पाए। और यही प्रेम आज हमारे अंदर ना आने से, ना जाने इतने सालों से हमारी आत्मा भी कितने जीवों पर बैठकर इस माया का खेल देख रही है। और सिर्फ और सिर्फ वो प्रेम न होने से हमारे अंदर जीव भाव को प्राप्त होकर वो सिर्फ और सिर्फ इस शरीर और संसार के मोह जाल से बाहर ही नहीं निकल पा रही। हमारा ये जीव जागृत ही नहीं हो पा रहा। क्यों सुंदर साथ जी, हमने तो दावा लिया है इस नश्वर संसार में प्रेम का झंडा गाड़ना है और हम ही वो प्रेम नहीं ला पा रहे। वृथा गए ते दिन जो गए इश्क बिन, बिना इश्क दुल्हा में रानी। हमारा ये जीवन यहाँ पर निरर्थक है। क्या उपयोगिता है हमारे इस जीवन की अगर हमने वो प्रेम नहीं किया धनी से, वो प्रेम यहाँ नहीं दिया किसी को, वो समर्पण लेके नहीं आए। क्योंकि प्रेम की अग्नि तो ऐसी अग्नि होती है कि जिसे भी लग जाए ना तो एक रुई का पहाड़ होता है ना, जिसमें रुई के पहाड़ में अगर एक चिंगारी लग जाए तो वो रुई का पहाड़ भी जलकर राख हो जाता है। और ये अग्नि जिस जीव को लग जाए वो हजारों क्या लाखों जन्मों के पाप को भी जला देता है और हृदय निर्मल कर देता है। क्योंकि प्रेम छिपाए ना छिपे जो घट प्रगट होय, जो पाए मुख बोले नहीं नयन देत है रोय। हमारी प्रेम की राह इस संसार के लोगों की तरह नहीं है, वो तो इन सब से अलग है। और जिसे ये जिसको ये प्रेम की ये विरह की अग्नि लग जाए, क्या वो इस संसार के लोगों की तरह रहता है? दिन हो या रात, उनके अंदर तो वो प्रेम का स्वरूप बसा हुआ होता है।
Prem और इश्क मुंह से बोलता नहीं, लेकिन दिखा देता है। आज हम धनी की अंगना कहते, धाम धनी की जिसको पहचान हो जाए कि उसकी रहनी ऐसी होती है। हमारी तो रहनी भी सबसे अलग होनी चाहिए। लेकिन आज आज हम सब क्या करें, ये तारतम-वाणी का ज्ञान लेकर अपने इस तेज बुद्धि के द्वारा ये जो इश्क और इलम हम पाख कहते हैं, उस ज्ञान को सिर्फ ग्रहण कर लेते हैं, लेकिन वो प्रेम वो प्रेम हम कब ला पाएंगे? क्योंकि अगर इश्क हमें वाहिदत में डुबो देता है तो इलम हमें उसकी लज्जत देता है। और आज हम सब ये ज्ञान ग्रहण करके बड़ी बड़ी बातें ही करते रहते हैं कि हमारे अंदर प्रेम है, दिखावा ही करते हैं, आचरण में लेके नहीं आते। ठीक इसी तरह बिना इश्क दुल्हा में रानी, इश्क बिना में भई बीरानी। अगर हम कोई बाग में जाए जो पूरी तरह हरा हरा हो और वहां जाकर देखेंगे कि पेड़ में तो पत्ते ही नहीं है, तो वो बाग भी हमें जंगल लगेगा। ठीक इसी तरह आज हमारे हृदय में सिर्फ इलम लेकर ज्ञान ही लेते रहेंगे, लेकिन उसे इश्क में परिवर्तन नहीं करेंगे तो हमारा ये हृदय भी सुना है, उजाड़ सा लगता है। प्रेम के बिना कुछ नहीं है। और ये हमारे इस जीव को निर्मल बन, बनाने के लिए हमें प्रेममयी चितवनी करनी भी ज़रूरी है, क्योंकि जब तक एक धातु होता है ना, जब तक तो वो पूरी तरह पिघल ना जाए तब तक उसे एक सांचा भी स्वीकार नहीं करता। ठीक इसी तरह हम भी हमारे जीव को विरह रूपी राह अपनाकर प्रेम में परिवर्तन नहीं करेंगे तो हमें भी धनी नहीं मिलेंगे। बस सुंदर साथ जी, इतना कहकर मैं मेरी इस वाणी को विश्राम देती हूँ। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे।